नमस्कार दोस्तों, arupTalk Blogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arup, आपका दोस्त, लेके हाजिर हूं आपके पास एक नए वीडियो के साथ। सो, आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में किसी पोस्ट को और किसी पेज को डुप्लीकेट करते हैं। अब किसी पोस्ट को या पेज को डुप्लीकेट करने का क्या मतलब बनता है? इसका मतलब यही है कि मान के चलो कि आपने अपनी वेबसाइट में कोई एक पोस्ट लिखा है और आप चाहते हैं सेम टू सेम उसी पोस्ट को दोबारा लिखना, तो ऐसे में क्या होगा कि आप उस पोस्ट को अगर लाइन बाय लाइन अगर कॉपी करेंगे, पेस्ट करेंगे या फिर उसे खुद से लिखेंगे, जो भी मीडिया फाइल्स आपने यूज किया है उसे अपलोड करेंगे, तो it will take so much of time. So हम यहाँ पे क्या करेंगे कि उस पोस्ट को कंप्लीटली Duplicate Post कर सकते हैं, सो that कि वो जो पोस्ट है पूरा का पूरा डुप्लीकेट बन जाए। अब यहां पर किसी पोस्ट को या पेज को डुप्लीकेट करने का क्या मतलब बनता है, क्यों हमें जरूरत पड़ती है? देखिए, इसका दो रीजन हो सकती है। फर्स्ट रीजन क्या है कि आप अपनी वेबसाइट की टेस्टिंग कर रहे हैं, जहां पर आपको बहुत सारे पोस्ट की या पेजेस की जरूरत है, तो आप बहुत सारे पेजेस क्रिएट करेंगे या बहुत सारे पोस्ट लिखेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम आपका लगेगा। सो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि एक पेज बनाएं, उसका बहुत सारा डुप्लीकेट बना दिए तो बहुत सारा पेजेस हो गए हमारे वेबसाइट में। हम एक पोस्ट लिखें और उसका बहुत सारा डुप्लीकेट बना दिए तो बहुत सारा पोस्ट भी हो गया हमारे वेबसाइट में। तो टेस्टिंग पर्पज में हम ये कर सकते हैं। सेकंड चीज हम क्या कर सकते हैं कि सपोज आप अपने वेबसाइट में कोई एक पोस्ट पब्लिश किए हैं और आज आप एक दूसरा पोस्ट पब्लिश कर रहे हैं जो काफी हद तक रिलेटेड है आपका उस फर्स्ट वाले पोस्ट से। अब फर्स्ट वाला जो पोस्ट है उसका बहुत सारा कंटेंट सेम टू सेम आपका सेकंड वाले पोस्ट में रहेंगे, तो कुछ कंटेंट ऐसा होगा जिसे आपको चेंज करनी होगी। सो, इसके लिए आपको फर्स्ट वाले पोस्ट में जो भी कंटेंट कॉमन रहेगी उसे भी लिखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि पोस्ट को डुप्लीकेट कर सकते हैं, पूरा का पूरा पोस्ट यहाँ पे डुप्लीकेट हो जाएगी और जो भी नेसेसरी चेंजेस है वो हल्का फुल्का चेंजेस हम करके उसे पब्लिश कर सकते हैं। सो इससे हमारा काफी ज्यादा समय की बचत होगी। सो, हम देखेंगे आज इस वीडियो में कि कैसे हम किसी पोस्ट या पेज को डुप्लीकेट कर सकते हैं। तो वीडियो दोस्तों काफी इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे चैनल पर आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। सो हम यहाँ पर एक प्लगइन का यूज करेंगे जिसका नाम है Yoast duplicate plugin. अब इसी प्लगइन को हम क्यों यूज करेंगे, हम बहुत सारे प्लगइन है मार्केट में हम जिसे यूज कर सकते हैं। सो अगर हम गूगल पे आए, यहाँ पर अगर हम लिखते हैं Duplicate Post WordPress plugin, तो देखिए सबसे पहले गूगल में जो हमें यहाँ पर रिकमेंड हो रही है वो है Yoast duplicate plugin. हालांकि बहुत सारा प्लगइन है लेकिन ये भी प्लगइन काफी पॉपुलर है, इसीलिए इस प्लगइन को आज हम यूज करेंगे। सो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से इस प्लगइन के नाम को कॉपी करते हैं, हम जाएंगे अपने डैशबोर्ड में, यहाँ से जाएंगे प्लगइन वाले सेक्शन में, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और इस प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे। सो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे सर्च करेंगे इस प्लगइन को, then यहाँ से इंस्टॉल now पे क्लिक करके इस प्लगइन को हम इंस्टॉल कर लेंगे। जैसे ये प्लगइन इंस्टॉल हो जाएगी then इस प्लगइन को हम एक्टिवेट करेंगे। So to activate this plugin हम एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे। सो, जैसे यहाँ पर प्लगइन एक्टिवेट हो जाएगी उसके बाद अगर आप किसी पोस्ट को डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पोस्ट में जाना है, then यहाँ पर ऑल पोस्ट में आपको क्लिक करना है।
ऑल पोस्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी वेबसाइट में जितनी भी पोस्ट होगी वो सारी पोस्ट आपको यहाँ पर दिखेगी। अब सपोज इस पोस्ट को हम डुप्लीकेट करना चाहते हैं। सो इस पोस्ट को डुप्लीकेट करने के लिए इस पोस्ट में जैसे हम अपने माउस के पॉइंटर लेके आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगी क्लोन। सिंपली हमें इस क्लोन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये जो पोस्ट है ये पोस्ट आपका डुप्लीकेट हो जाएगी। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर जिस पोस्ट को हमने डुप्लीकेट किया वो सबसे टॉप में आपको यहाँ पर दिखेगी। लेकिन ये पोस्ट जो है डायरेक्ट पब्लिश नहीं होगी, ये पोस्ट जो भी पोस्ट आप डुप्लीकेट करेंगे वो ड्राफ्ट स्टेज में पड़ा हुआ रहेगा। अब जैसे ही पोस्ट आपका डुप्लीकेट हो जाएगी उसके बाद फिर इस पोस्ट में जो भी नेसेसरी चेंजेस है उसे करने के लिए हमें सिंपली यहाँ पर एडिट पे क्लिक करना होगा। जैसे हम एडिट पे क्लिक करेंगे, अब सपोज यहाँ पर हम लिख देते हैं मेथड टू। सो हमने यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दिया टाइटल में। अब मान के चलिए कंटेंट में भी अगर थोड़ा बहुत हमें चेंज करना होगा तो थोड़ा बहुत हम कंटेंट में यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। सो जैसे ही आपका सारा चेंजेस कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद फिर हम यहाँ से पब्लिश पे क्लिक करेंगे। पब्लिश पे क्लिक करते ही ये जो पोस्ट है आपकी वेबसाइट में पब्लिश हो जाएगी। सो इस तरह से यहाँ पर हम किसी पोस्ट को डुप्लीकेट करके अपना टाइम को बचा सकते हैं। सेम उसी तरह से हम यहाँ पे पेजेस को भी डुप्लीकेट कर सकते हैं। सो उसके लिए हम जाएंगे अपने डैशबोर्ड में और पेजेस को डुप्लीकेट करने के लिए हम जाएंगे पेजेस में, then यहाँ पर ऑल पेजेस पे क्लिक करेंगे। अब ऑल पेजेस पे क्लिक करने के बाद सारा पेजेस आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर सपोज आप किसी भी पेज को डुप्लीकेट कर सकते हैं, जैसे कॉन्टैक्ट अस पेज है। कॉन्टैक्ट अस पेज में आप अगर डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो जैसे यहाँ पर आएंगे माउस पॉइंटर लेके, यहाँ पर आपको क्लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। क्लोन पे क्लिक करते ही कॉन्टैक्ट अस पेज जो है वो डुप्लीकेट हो जाएगी। अगर आप किसी सब पेज को डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर सर्विसेज जो पेज है इसका हमने तीन सब पेजेस बनाया है, इन तीन सब पेजेस को भी आप डुप्लीकेट कर सकते हैं। जैसे इस सब पेज को अगर डुप्लीकेट करना है, इस पे माउस पॉइंटर लेके आएंगे, क्लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली हम यहाँ पे क्लोन पे क्लिक करेंगे तो ये पेज डुप्लीकेट हो जाएगी। सो इस तरह से दोस्तों हम अपने वेबसाइट में किसी पोस्ट या पेज का डुप्लीकेट बना के we can save our time. So hopefully ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही, आपको पता चला कि कैसे हम अपने पोस्ट और पेजेस को डुप्लीकेट करते हैं। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलता हूं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक बाय एंड टेक केयर।